Hey everyone, welcome to my channel that is Kapoor Classes and my name is Kritika और आज मैं आपको Idioms करवाने वाली हूँ जो कि डॉग बेस्ड हैं। तो जैसे कि हमें पता है इंग्लिश में बहुत सारे ऐसे Idioms, Phrases और एक्सप्रेशंस हैं जो कि एनिमल से स्टार्ट होते हैं। कुछ डॉग से होते हैं, कुछ कैट से होते हैं और बहुत सारे Idioms कलर से भी स्टार्ट होते हैं। कुछ Idioms हमारी बॉडी के ऊपर डिपेंड करते हैं, बॉडी पार्ट्स पे, लाइक हेयर पे हो गए, हैंड पे Idioms हो गए, हेड पे Idioms हो गए। पर आज का हमारा मेन टॉपिक रहेगा Animal idioms में से भी हमने एक छोटा सा पार्ट निकाला है, that is that is idioms based on dog. तो आज हम ये Idioms देखेंगे, इनका मीनिंग देखेंगे और कैसे डेली लाइफ में इनको हम यूज़ कर सकते हैं और एक एक सेंटेंस भी बनाएंगे ताकि हमें पता चल जाए कि सेंटेंस में किस तरीके से इन Idioms का यूज़ किया जा सकता है। तो देखो, ये जो Idioms हैं, ये जो expression है बेस्ड ऑन डॉग्स, आप ये कभी भी अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ कर सकते हो। जब आप किसी से बात कर रहे हो, आ, कुछ भी बात हो सकती है ना, और आप बीच में एकदम से कोई ईडियम कह देते हो तो वो आपका एक अच्छा इंप्रेशन जो है सामने वाले पे बन जाता है। तो देखते हैं क्या-क्या हमारे पास dog idioms हैं। ये कुछ लिस्ट है मेरे पास जो आप यहाँ देख सकते हो, कुछ Idioms यहाँ मैंने लिखे हैं, बस इन्हीं के मीनिंग्स देखेंगे, फिर देखेंगे इनके सेंटेंस कैसे बनते हैं। अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करती हूँ मैं ये Idioms. और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ channel को subscribe ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। स्टार्ट करते हैं dog idioms. तो पहला ईडियम है हमारे पास that is puppy love. That is puppy love. Puppy क्या होता है? डॉगी के बच्चे को कहते हैं puppy. So puppy love, puppy love होता है एक छोटा सा क्रश या माइल्ड इन्फेचुएशन मैं कहूँगी। क्या होता है जब टीन एज में होते हैं तो आपस में होता है ना, बच्चों को किसी को किसी पे क्रश आ जाता है, पर वो ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग भी नहीं होता। puppy love उसको इसलिए कहते हैं, जैसे हमें छोटे छोटे पपीज़ जो होते हैं वो देखने में क्यूट लगते हैं ना, फिर हमें वो अच्छे लगते हैं, तो पर वो एक माइल्ड क्रश होता है। सो, एक temporary infatuation of a teenager या एक माइल्ड क्रश को हम क्या कहते हैं, puppy love. जैसे आप सारे, बहुत सारे आप ऐसे लोग होंगे जिनको स्कूल कॉलेज में ये puppy love हुआ होगा किसी से, राइट। सो अब हम देखते हैं इसको सेंटेंस में कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो सेंटेंस यहाँ मैंने एक लिखा है, they do make a nice couple but don't you think it's a puppy love और they would really last forever. तो वो दोनों एक बहुत अच्छा कपल हैं, लेकिन तुम्हें नहीं लगता कि ये puppy love है, मतलब टीनेजर वाला प्यार हो सकता है जो टेम्परेरी है, लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, तो उसके बारे में बात की गई है। क्लियर है? puppy love का मतलब क्या होता है? टेम्परेरी इन्फैचुएशन और अ माइल्ड क्रश। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास ऑल बार्क नो बाइट। आपने हिंदी में सुना होगा जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। तो अब सोचो ना, ऑल बार्क नो बाइट मतलब एक डॉगी है जो आपको लगातार जो है इस बार्किंग एट you, वो भौंक रहा है लेकिन वो आपको काटेगा नहीं। That means क्या है कि बातों से तो कोई बहुत ज़्यादा भरा हुआ है लेकिन एक्शन वाइज क्या है वो बहुत लो है।
अब कैसे, मतलब अब बातों से भरा हुआ मतलब क्या है कि कोई आपको धमकी दे रहा है, बहुत ही गुस्से से खड़ा है, कोई आपको लगातार धमकाए जा रहा है, लेकिन आपको पता है कि ये सिर्फ धमकियां ही हैं और वो कुछ आगे नहीं करेगा, वो फाइट में एंगेज नहीं होगा, मतलब वो सिर्फ बोल रहा है, वो कुछ करके नहीं दिखाने वाला है। तो उसको हम कहते हैं all bite, all bark no bite. Full on talk but low on action. बोलने में बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ही बोल जाना है, लेकिन करना कुछ भी नहीं है। और क्या कह सकते हैं, threatening, aggressive but not willing to engage in fight. तो ऐसा कि जहाँ पे आपको कोई धमका रहा है, गुस्से से डरा रहा है, लेकिन आपको पता है कि वो लड़ेगा नहीं। सो, देख लेते हैं इसको सेंटेंस में किस तरह यूज़ कर सकते हैं। So he has threatened me that he will break my leg if I ever go near to his house, but I believe he is all bark no bite. उसने मुझे धमकाया कि वो मेरी टांग तोड़ देगा अगर मैं उसके घर के पास उसको देखा दोबारा से, है ना, पर मुझे पूरा भरोसा है कि वो जो है वो सिर्फ बोल रहा है, वो कुछ करेगा नहीं। बहुत सारे लोग होते हैं आते जाते ऐसी धमकी दे जाते हैं, है ना, पर आपको पता है कि सिर्फ बोलते हैं, करते कुछ नहीं है, तो उनके लिए हम यूज़ करते हैं all bark no bite. Next है हमारे पास dog days. अच्छा, dog days कब के लिए यूज़ करते हैं हम? वैसे जो आपको गर्मियों का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट गर्मी वाला टाइम जो होता है समर्स में, हाईएस्ट गर्मी वाला टाइम इन द सेंस जब थोड़ा मॉइस्चर भी होता है और गर्मी भी होती है, है ना, वो चिपचिपाहट होती है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, पसीने आ रहे होते हैं, तो उन डेज़ को हम कहते हैं dog days. क्या कहते हैं? Dog days. सो इसको सेंटेंस में हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ये रहा, during the dog days of summer I always plan a long vacation to the cooler climes of the mountains. कि जब भी ऐसे समर में ये dog days आते हैं, बहुत तेज़ गर्मी वाले दिन आते हैं, तो मैं हमेशा क्या प्लान करती हूँ कि कहीं ठंडी जगह पे, पहाड़ों वाली जगह पे अपना वैकेशन प्लान कर लेती हूँ, छुट्टियों को प्लान कर लेता हूँ, ठीक है। सो dog days कहते हैं। आ, अभी भी जैसे आपको पता है समर्स में एक टाइम आता है जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जैसे आप जून जुलाई का टाइम लगा लो, एक्सट्रीम लेवल पे गर्मी होती है, बहुत ही मॉइस्चर भी होता है, तो उस टाइम को हम कहते हैं dog days. ओके, नेक्स्ट है लेट स्लीपिंग डॉग्स लाई, मतलब कि जो सो रहा है उसको सोने दो, उसको छेड़ो मत। लेट स्लीपिंग डॉग्स लाई, अब हिंदी में भी मैंने लिखा है सोते नाग को मत जगाओ। दैट मीन्स कि समटाइम्स क्या होता है, हमारे पास ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पे आपको पता है कि अगर आप कुछ कहोगे या उस सिचुएशन को थोड़ा सा भी छेड़ दोगे तो बहुत बड़ी मुश्किल क्रिएट हो जाएगी। तो बहुत बार ऐसा होता है कि सिचुएशन आती है और आप रिएक्ट कर सकते हो, बट आप चूज़ करते हो कि आज रिएक्ट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर आप रिएक्ट करोगे आपको पता है कि कोई प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी, राइट?
So let sleeping dogs lie का मतलब है कि it is best to leave the situation as it is if disturbing it might cause the trouble. कि सिचुएशन को वैसे का वैसे ही रहने दो, अच्छी है अच्छी रहने दो, बुरी है बुरी रहने दो, क्योंकि अगर आज इसको डिस्टर्ब किया सिचुएशन को तो हो सकता है कि कोई फ्यूचर के लिए या अभी के लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए। तो मतलब जानबूझ के सोते नाग को मत जगाओ, है ना, फिर वो क्या करेगा, अगर नाग सोया आप किसी सांप को एकदम से जगा दोगे वो आपको डस लेगा, तो अपने आप के लिए प्रॉब्लम क्रिएट ना करना। So we know that we would never reach an agreement over this matter, so it's better to let sleeping dogs lie and things continue as they are. अब हमें पता है कि इस मैटर के ऊपर हमारा कभी भी एक कॉमन जो है हम अग्री नहीं कर सकते किसी बात पे, एक बात पे हम दोनों नहीं रह सकते, तो यही बेटर है कि सिचुएशन को वैसा ही रहने दो और जैसा चल रहा है वैसे चलने दो। लेट स्लीपिंग डॉग्स लाई। अब अगर आप सोते हुए कुत्ते की, अ, पूंछ पे पैर रख दोगे वो आपको काटेगा ही ना, तो फिर उन सिचुएशन को वैसे ही छोड़ दो। ओके, नेक्स्ट है love me love my dog. मुझे भी प्यार करो और मेरे कुत्ते को भी प्यार करो का मतलब है टू लव समवन अनकंडीशनली, कि किसी की फॉल्ट्स को देखे बिना, किसी की कोई कमियां खामियां सबको इग्नोर करके टोटली अनकंडीशनली किसी को प्यार करना। To love someone unconditionally despite faults. देखो हर किसी में खामियां होती है, कुछ कमियां होती है, लेकिन उसके बावजूद भी किसी को अनकंडीशनल प्यार करने को कहते हैं love me love my dog. So I want a man who would love me love my dogs. मतलब मुझे एक ऐसा आदमी चाहिए ज़िंदगी में जो मुझे अनकंडीशनली प्यार करे, मेरी खामियों को एक्सेप्ट करके। नेक्स्ट देख देते हैं। नेक्स्ट है डॉग टायर्ड। डॉग टायर्ड का मतलब होता है कि मतलब हम कहते हैं ना हिंदी में कि मैं तो, मेरी तो हालत, अ, जैसे थके हुए कुत्ते की तरह हो गई है, राइट। तो डॉग टायर्ड का मतलब होता है एग्जॉस्टेड, वेरी टायर्ड, जब आप बहुत ज़्यादा थक जाते हो, मतलब आपकी एनर्जी बिल्कुल ही ख़त्म हो गई है। यहाँ मैंने लिखे भी है इसके मीनिंग, जैसे ये हो गया एग्जॉस्टेड, वेरी टायर्ड या टोटली ड्रेन्ड, कि आप बिल्कुल ही एनर्जी आपकी ख़त्म हो चुकी है, तो हम क्या कहेंगे, I am dog tired, I am totally dog tired after the five days of journey. सोचो आप पाँच दिन से ट्रैवल ही करी जा रहे हो, पाँच दिन से फ्लाइट में बैठे हो, ट्रेन में बैठे हो, तो you will be dog tired, मतलब एग्जॉस्टेड या टोटली ड्रेन्ड। नेक्स्ट है डॉग्स लाइफ। अच्छा बताएंगे कोई मुझे कि कैसी होती होगी डॉग की लाइफ? खुश होती है? हैं? कुत्तों की ज़िंदगी कैसी होती है? देखो बेचारे अब जो तो पेट हैं जिनको तो पाल रखा है उनकी तो सही जा रही है, लेकिन जो सड़कों पे होते हैं ना, जिनको कोई देखने वाला नहीं है, उनकी लाइफ कैसी होती है? मिजरेबल होती है। तो डॉग्स लाइफ जो होता है उसका मीनिंग क्या है हमारे पास? मिजरेबल, अनहैप्पी या अनप्लेजेंट लाइफ, कि ऐसी लाइफ जो कि बहुत ही कैसी है, खुश मिजाज नहीं है, आप खुश नहीं हो, मिजरेबल लाइफ है, उसे कहते हैं डॉग्स लाइफ। सेंटेंस देख लेते हैं। यहाँ देखो मैंने ये भी लिखा है लिव और Led a dog's life कि अच्छे से जी लो, नहीं तो तू और या फिर कैसे, या तो जी लो ढंग से या फिर मिजरेबल और अनहैप्पी रहो। So he has been living a dog's life since his wife left him. तो जब से उसकी वाइफ ने उसको छोड़ा है तब से वो कैसी ज़िंदगी जी रहा है, बहुत ही अनहैप्पी और मिजरेबल लाइफ हो गई है उसकी, ठीक है, ना खुश है वो अपनी ज़िंदगी से। नेक्स्ट है dog eat dog. Dog eat dog का मतलब क्या है? अच्छा, अब सोचो कि एक जो है गली में दो कुत्ते जा रहे थे और अचानक से क्या हुआ, वहाँ पे एक उनको जो है हड्डी मिल गई, तो क्या होगा, वो दोनों आपस में लड़ेंगे ना उस हड्डी के लिए। तो डॉग ईट डॉग का मतलब है अ वेरी कॉम्पिटेटिव वर्ल्ड। तो उनके बीच कंपटीशन होगा, अब जो जीतेगा वो हड्डी ले जाएगा, एक दूसरे को डरा देगा या काट के कैसे भी करेगा। तो डॉग ईट डॉग का मतलब है वेरी कॉम्पिटेटिव वर्ल्ड की बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है जहाँ पे ruthlessly competitive. So it's a dog eat dog industry. तो ये जो इंडस्ट्री है ये कैसी है, बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है, यहाँ बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है। नेक्स्ट है हमारे पास, ये लास्ट है हमारा आज का, bark up the wrong tree, गलत पेड़ को देख के भौंकना, हाँ ऐसा कुछ बन रहा है। So bark up the wrong tree, इसका मतलब क्या हुआ कि गलत पेड़ के पास जाके आप भौंक रहे हो। That means waste one's efforts by pursuing the wrong path और थिंग। तो अब क्या है, अब किसी गलत जगह पे अगर आप एफर्ट्स लगा रहे हो या किसी गलत रास्ते पे आप जा रहे हो, आपको कहीं जाना है, let's suppose आपको ईस्ट की तरफ जाना था अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए, लेकिन आप वेस्ट में चले गए, तो that means you are barking up the wrong tree, आप गलत साइड जा रहे हो। अब गलत सोच भी रख सकते हो ना आप, आपको सोचना चाहिए था सब कुछ अच्छा सामने वाले की इंटेंशन के हिसाब से, लेकिन आपकी सोच चलेगी दूसरी तरफ, that means you are barking up the wrong tree. Police को पकड़ना था किसी और को और वो किसी और पे ही शक किए जा रहे हैं, so they are barking up the wrong tree. So गलत साइड पे अपना एफर्ट्स को वेस्ट करना। The police was barking up the wrong tree by trying to prove the person guilty, he was nowhere near the crime scene. तो पुलिस जो है वो गलत इंसान की तरफ जो है अपना टाइम वेस्ट कर रही है उसको गिल्टी प्रूव करने के लिए, क्योंकि वो जो पर्सन है वो तो क्राइम सीन के आसपास भी नहीं था। क्लियर? तो इसी के साथ आज हमारे ये डॉग वाले कुछ expression, idioms, phrases कंप्लीट हुए। I hope आपने कुछ अच्छा सीखा होगा, कुछ नया सीखा होगा और आपको वीडियो डेफिनेटली पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे के जाना, चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे इन वीडियोस का, और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thank you so much. तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए Idioms के साथ। Have a good one, bye bye.